Hello dear student, आप सभी का हमारी YouTube channel पे एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। तो यहाँ पे हम आए हैं लेके आप सबको सॉल्व कराने CSIR का PYQ। जैसा कि आपको पता है आपका CSIR का डेट भी आउट हो चुका है। तो यहाँ पे हम आपको क्वेश्चन सॉल्व कराएंगे और ये क्वेश्चन मेनली होंगे PYQ से, और क्वेश्चन सिंपल होंगे, not only for the CSIR but also for the MSc entrance, assistant professor, सबके लिए लागू होंगे। हम टफ क्वेश्चन बिल्कुल नहीं देखेंगे, हम ऐसे क्वेश्चन को यहाँ पे देखेंगे जो आपको इजीली समझ में आए, इजीली आप सॉल्व कर पाओ। जैसा कि आपको पता है पार्ट बी में आपको 50 में से 35 करना है और पार्ट सी में 75 में से 25 करने हैं। तो हम बढ़िया बढ़िया क्वेश्चन करके आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं। तो डिटेल में देखेंगे सारे हम MCQ को, और डेली ये MCQ आएगा तो चैनल को कर लीजिए सब्सक्राइब, ठीक है, नए हो तो, और दोस्तों में शेयर भी कर दीजिएगा। तो चलिए एक एक को हम यहाँ पे देखते हैं। तो आपके सामने ये पहला क्वेश्चन है, पेन मैं चूज कर लेता हूँ, फिर हम आपको बताते हैं। तो पहला क्वेश्चन है, reduction in frequency of heterozygote genotype with a concomitant increase in the frequency of homozygous genotype. देखो क्वेश्चन में कह रहा है कि हेटेरोजाइगस जीनोटाइप कम हो रहा है और होमोजाइगस जीनोटाइप क्या हो रहा है, इंक्रीज हो रहा है, होमोजाइगोसिटी बढ़ रही है due to the random mating. तो रैंडम मैटिंग की वजह से जो होमोजाइगोसिटी बढ़ता है उसको हम क्या बोलते हैं, उसको हम बोलते हैं इनब्रीडिंग डिप्रेशन। और इनब्रीडिंग वाला देख रहे हो यहाँ पे इंटेंसिव इनब्रीडिंग, तो आंसर तो आपका यही होगा। इसका मतलब आप समझते हो, जैसे दो क्लोज जो इंडिविजुअल रहेंगे, क्लोज रिलेटिव के बीच में अगर आप क्रॉस करा रहे हो, मैरिज करा रहे हो, तो हेटेरोजाइगोसिटी बढ़े घटेगा, होमोजाइगोसिटी बढ़ेगा, ठीक। तो यही चीज़ है। जैसे यार पहले के राजा महाराजा होते थे ना, भाई बहन में ऐसे शादी करा देते थे, जिसकी वजह से इनब्रीडिंग डिप्रेशन आता था। रिसेसिव एलील अपने आप को स्पेस करती थी और वो लोग को ऐसे बहुत परेशानी होती थी। जेनेटिक ड्रिफ्ट के बारे में जानते हो, कोई भी पॉपुलेशन है वहाँ पे सडन जेनेटिक कंपोजिशन में चेंज आ जाए, ड्यू टू भूकंप आ गया, भूस्खलन आ गया, कोई भी ऐसा नेचुरल क्लाइमेटी आ गया, तो जेनेटिक ड्रिफ्ट उसे बोलते हैं। ये दो प्रकार का होता है, फाउंडर इफेक्ट और बॉटल नेक इफेक्ट। तो हमने बताया ना, जैसे मान लो एक पॉपुलेशन है, यहाँ पे बहुत सारे इंडिविजुअल रहते हैं, तो उससे किसी भी कारणवश ये लोग मर जा रहे हैं, तो यहाँ पे सिर्फ थोड़े से एक दो इंडिविजुअल बच रहे हैं, तो इसको बोलते हैं बोलते हैं बॉटल नेक इफेक्ट। फिर ये जो एक दो इंडिविजुअल बचे हुए हैं, ये मैटिंग करके अपने नंबर को बढ़ाते हैं, तो ये होता है फाउंडर इफेक्ट। और फाउंडर इफेक्ट में जो भी चीज़ें आती हैं यहाँ पे होमोजाइगोसिटी इंक्रीज होती है, ठीक है, और हेटेरोजाइगोसिटी घटती है। तो आप आंसर हो सक सोचेंगे ये होगा, लेकिन इंटेंस इनब्रीडिंग की वजह से ये होगा होमोजाइगोसिटी टाइप, तो बी होगा इसका राइट आंसर। अगले क्वेश्चन में चलते हैं। Which one of the following statement about the phytohormone abscisic acid is correct. तो आपको पता होना चाहिए एब्सिसिक एसिड जो है 15 कार्बन कंटेनिंग हार्मोन है, जो कि सिस्क्वेटर्पीन इन नेचर है। कार्न्स एंड एडिकेट ने खोजा था। तो high level of ABA प्रमोट विविपैरी। अगर किसी भी सीड में हाई लेवल एबीए का रहेगा तो वो क्या रहेगा, सीड जर्मिनेशन को इनहिबिट करेगा, तो सीड जर्मिनेशन होगा ही नहीं, तो वीवीपैरी की बात ही नहीं करेंगे। वीवीपैरी का मतलब होता है कि सीड का जर्मिनेशन फ्रूट के अंदर ही हो जाए। तो अगर लो लेवल एबीए रहता तब वीवीपैरी कराता, तो ये तो गलत हो गया। ABA beta D glycosyl ester is a active form of ABA. देखो एबीए अगर किसी भी, किसी भी के साथ कंजुगेट फॉर्म रहता है तो उसको इनएक्टिव फॉर्म में करते हैं, जैसे कि शुगर उगर के साथ हो गया या ईस्टर के साथ हो गया। तो ये जो है चीज, ये आपका एक्टिव नहीं है, इनएक्टिव है, तो ये भी गलत हो गया। Inactivation of ABA involve its oxidation to phthalic acid, बिल्कुल सही बात है। अगर आपके किसी भी केस में एब्सिसिक एसिड का कंसंट्रेशन ज़्यादा हो गया तो उसको इनएक्टिवेशन कराने के लिए उसे प्लांट के अंदर चेंज कर दिया जाता है ऑक्सीडेशन करवा के फैजिक एसिड में। ये चीज़ सही है, आंसर आपका सी ही होगा। डी देखते हैं, ABA biosynthesis occur entirely in the plastid, no no, only not in plastid but also in the cytosol. तो एब्सिसिक एसिड का बायोसिंथेसिस प्लास्टिड के साथ साथ साइटोसोल में भी होता है, तो ये चीज़ आप जान लेना। चलो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। Which one of the following statement related to photosynthesis is not correct? तो आप ना क्वेश्चन में करेक्ट, नॉट करेक्ट, ठीक है, एक्सेप्ट ये सब ध्यान में देखना। नॉट करेक्ट पूछ रहा है। Light reaction takes place in a thylakoid membrane, बिल्कुल सही बात है, थैलेकॉइड मेम्ब्रेन पे पीएस फर्स्ट पीएस सेकेंड होते हैं तो वहां पे होता है, ये आंसर सही है। एटीपी और NADPH are produce in thylakoid membrane, बिल्कुल सही बात है। Energy currency of the cell and reducing power of the cell जो थैलेकॉइड मेम्ब्रेन के अंदर प्रोड्यूस होते हैं। Lumen is enclosed interconnected region of the thylakoid membrane, बिल्कुल सही बात है भैया, ल्यूमेन जो होता है थैलेकॉइड मेम्ब्रेन से ऐसे होता है घिरा हुआ, तो ये भी सही है। NADH is produced during carbon reaction by the enzyme present in stroma, stroma में होता है। अभी हम देख रहे थे कि NADH जो होता है प्रोड्यूस होता है देखो थैलेकॉइड मेम्ब्रेन पे, स्ट्रोमा में नहीं होता। स्ट्रोमा में तो आपका ट्रायोस फास्फेट या शुगर बनता है ना, तो ये गलत आंसर हो गया, यानी कि डी ही होगा आपका राइट आंसर। तो देखो ये सब क्वेश्चन है CSIR में आए हुए हैं, लेकिन आप CUET के लिए या Assistant Professor के लिए या किसी भी Botany के exam के लिए तैयारी कर रहे हो तो ये जरूरी है। तो क्वेश्चन छाट के लाया गया है यहाँ पे, तो लाइक जरूर कर देना यार, आप वीडियो को लाइक जरूर करना, ये आपसे रिक्वेस्ट है। अगला क्वेश्चन है several protein are modified by the phosphorylation. किसी भी प्रोटीन को एक्टिव करना है फास्फोराइलेशन करा दो, पूरा सेल साइकिल जो है सेल सिग्नलिंग इसी के ऊपर फास्फोराइलेशन के ऊपर ही डिपेंड होता है। तो स्पेसिफिक अमीनो एसिड रेसिड्यू के ऊपर होता है एक्टिविटी को अल्टरनेट करने के लिए। तो which of the following amino acid is not typically the site of phosphorylation in protein? तो फास्फोराइलेशन टिपिकली कहाँ पे नहीं होता? तो देखो सेरीन को फास्फोराइलेशन किया जा सकता है, थ्रियोनिन पे किया जा सकता है, टायरोसिन पे करते हैं, लेकिन लाइसिन जो है मैनली ऐसा अमीनो एसिड नहीं है जिसके ऊपर फास्फोराइलेशन किया जाए, तो आपका ए होगा आंसर। अगला क्वेश्चन है select the group of plant that are known to have the increase the amount of vascular tissue by means of secondary growth from the vascular cambium. Question देखो एग्जाम में तो पूछे जाते हैं, आप क्वेश्चन को कैसे समझ पा रहे हो ये इंपॉर्टेंट चीज़ है कि आप क्वेश्चन सही तरीके से सॉल्व कर सको। तो मतलब यही है कि सेकेंडरी ग्रोथ कहाँ पे होता है, तो सेकेंडरी ग्रोथ कहाँ पे होता है, डाइकाट में होता है और जिम्नोस्पर्म में होता है। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है जो CSIR में आया हुआ है, जे आर एफ इससे मिलता है आपको ना भाई। अगला हमारा क्वेश्चन है which of the following class of plant secondary metabolite is present specifically in the order Brassicales. Brassicales यानी कि सरसों के अंदर पूछ रहा है। आप कहोगे सर ये सेकेंडरी मेटाबोलाइट क्या है, तो देखो प्लांट के अंदर ऐसे केमिकल जो डायरेक्टली प्लांट के ग्रोथ और रेगुलेशन में इन्वॉल्व है, that is the primary metabolite, like sugar हो गया, अमीनो एसिड हो गया, ये सारे चीज़। और ऐसे चीज़ जो डायरेक्ट उनका रोल नहीं है प्लांट के ग्रोथ में, लेकिन वो, अ, हर्बीवोरी प्रोटेक्शन ऐसे उसको दे सकते हैं, तो वो सेकेंडरी मेटाबोलाइट। तो ब्रेसिकल्स के अंदर एक्चुअली में ग्लूकोसिनोलेट होते हैं, तो ये बात आप ध्यान में रखना। टर्पीन आप जानते ही हैं, टर्पीन में जैसे टर्पीन में ये बताओ, जैसे ये चीज़ याद रखना, दो हार्मोन पूछता है, जैसे डाई टर्पीन, ट्राई और सिस्क्विटर्पीन वाला। तो डाई टर्पीन क्या होता है, जिब्रेलिक एसिड होता है, और सिस्क्विटर्पीन क्या होता है, अभी हमने बताया था, एब्सिसिक एसिड होता है। अगला हमारा क्वेश्चन है which one of the following statement is true. DNA से है, तो भैया बहुत ही बेसिक सिंपल क्वेश्चन, जो ए एंड बी डीएनए होता है वो राइट हैंडेड होता है और जेड डीएनए जो होता है लेफ्ट हैंडेड होता है। तो ये क्वेश्चन CSIR का जो कि आपके हर एग्जाम में पूछे जाते हैं। अगला क्वेश्चन है intron in the eukaryotic gene are found in. तो देखो इंट्रॉन, तो जैसे जब हमारा ये एमआरएनए बनता है ना यूकैरियोटिक में, तो वो जो होता है जो एमआरएनए बनता है तो इमेच्योर एमआरएनए को हम हेटेरोन्यूक्लियर आरएनए एमआरएनए बोलते हैं या आरएनए कह दो। तो इसमें क्या होता है, इसमें जो कोडिंग रीजन होता है, कोडिंग रीजन, तो वो हम बोलते हैं इसको एग्जान, और जो नॉन कोडिंग रीजन होता है, नॉन कोडिंग रीजन, तो वो होता है इंट्रॉन। तो ये इंट्रॉन जो होता है आर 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 एन ए में भी पाया जा सकता है, टी आर एन ए में भी पाया जा सकता है और एम आर एन ए में पाया जा सकता है। तो यही स्प्लाइसिंग हम करते हैं, इंट्रॉन को कट करके निकाल देते हैं, एग्जान को जोड़ देते हैं, तो ये स्प्लाइसिंग फिनोमिना होता है। ये देखो यूकैरियोटिक के केस में आर आर एन ए के अंदर, टी आर एन ए के अंदर, एम आर एन ए के अंदर सब में मिल सकता है। अगला हमारा क्वेश्चन है which one of the following does not characterize ageing. तो एजिंग को कौन करेक्टराइज नहीं करता है? एजिंग का मतलब है कि भैया उम्र बढ़ना, बुढ़ापा आना। तो an insulin I G F one signalling system play an important role in controlling life span. बिल्कुल सही बात है भाई, ये जो insulin I G F one signalling system होता है ये लाइफ स्पान को, एजिंग को कंट्रोल करता है। Life span, uh, increase due to resistant to oxidative stress. Life span increase due to resistant to oxidative stress. तो ये चीज जो है आपका ये भी सही है। और एजिंग के लिए जो होता है शॉर्टनिंग ऑफ टीलोमियर हो जाता है, टीलोमियर शॉर्ट हो जाता है। Female mice with mutation in I G F one and I G F two show induce life span. नहीं भाई, अगर आई जी एफ वन और आई जी एफ टू जो देखो यहाँ पे आई जी एफ वन था तो ये कह रहा था कंट्रोल करता लाइफ स्पान को, अगर यहाँ पे आई जी एफ वन और आई जी एफ टू में म्यूटेशन हो जाएगा तो लाइफ स्पान को रिड्यूस नहीं करेगा, ये क्या करेगा, लाइफ स्पान को बढ़ा सकता है। ठीक है, तो आंसर जो होगा ये डी होगा। इस क्वेश्चन को आप देख लेना बढ़िया से, ठीक है, सिग्नलिंग से है। अगला हमारा क्वेश्चन है, ये, ये बे-, बेसिक क्वेश्चन है कि पूछ रहा है कि भैया डिक्रीजिंग आर्डर में आपको स्पीसीज को अरेंज करना है कैसे। सबसे ज़्यादा देखो हमारा पता ही है कि जब हम बायोडाइवर्सिटी पढ़ते हैं तो सत्तर परसेंट जो होते हैं वो इंसेक्ट होते हैं, तो इंसेक्ट क्या रहेंगे, सत्तर परसेंट रहेंगे। फिर उसके बाद एंजियोस्पर्म है, फिर एल्गी है, फिर फिशेस हैं, फिर क्या है आपके बर्ड हैं, फिर मैमल्स हैं। तो आपका बी होगा आपका राइट आंसर। अगला हमारा क्वेश्चन है the flowering repressor gene that responsible for vernalization requirement in Arabidopsis. तो मतलब इसमें से देखो ये एफ एल सी जीन होता है, अगर ये जीन, अ, एक्टिवेट रहता है ना तो फ्लावरिंग नहीं होता फ्लावर में। एफ एल सी अगर एक्टिवेट रहेगा तो फ्लावरिंग नहीं रहेगा, रिप्रेसर जीन की तरह काम करेगा। एफ डी, एफ टी और साक वन और को ये सब एक्टिवेट रहेंगे तो फ्लावरिंग कराएंगे, लेकिन अगर एफ एल सी एक्टिवेट हो गया तो फ्लावरिंग को इनहिबिट कर देता है। तो ये बात आप ध्यान रखना। अगला हमारा क्वेश्चन है कि जो हमारा आज का आई सी एन है वो पहले का क्या था, मेलबर्न कोड जो हमारा मतलब किसका नाम बदल के आई सी एन कर दिया गया, वेरी बेसिक क्वेश्चन। तो international code for botanical nomenclature जो है इसको ही चेंज करके अभी हमने I C N international code for of nomenclature कर दिया है। अगला हमारा क्वेश्चन देखो यहाँ पे इकोलॉजी से है, निके से है। आप जो देखो ये जो दिया है आपसे पूछ रहा है कि ये जो एरिया है डॉटेड वाला है, लाइन वाला और ये वाला, तो यहाँ पे देखो क्यू है, पी है और आर है। तो पूछ रहा है ये क्या क्या है, तो देखो जो ये क्यू है ये सबसे बड़ा है, ठीक है। ये क्यू को हम क्या कह सकते हैं, ये हमारा देखो एक हैबिटेट है क्यू वाला, क्यू वाला जो बड़ा है जहाँ पे ऑर्गेनिज्म रह रहा है ये हैबिटेट है। और देखो ये पी देखो बड़ा सा है और क्यू देखो और आर छोटा सा, तो पी वाला हो जाएगा जो बड़ा होता है फंडामेंटल निके हो जाएगा पी वाला, ठीक है। और ये जो हमारा क्यू वाला हो जाएगा ये हो जाएगा रियलाइज निके, ठीक है। तो फंडामेंटल निके हो गया, फंडामेंटल निके क्या है आपका पी है और रियलाइज निके क्यू है। तो ये हमेशा ध्यान रखना, fundamental niche is always greater than the realize niche, ठीक है। निक के बारे में ग्रीनेल ने बताया था, ग्रीनेल ने इकोलॉजिकल निक टर्म दिया था, और एन डायमेंशनल निके हाइपर वॉल्यूम के बारे में हचिनसन ने बताया था। और निके ओवरलैप के बारे में किसने बताया था, गॉस ने बताया था। गॉस ने ये बताया था कि अगर दो, अ, इंट्रा स्पेसिफिक स्पीसीज जो कम्पिटेट करेंगे एक दूसरे के साथ रहेंगी तो वो क्या रहेंगी, एक जो स्पीसीज रहेगा दूसरे स्पीसीज को एलिमिनेट कर सकता है। अगला क्वेश्चन में चलिए चलते हैं। तो भैया pyruvate generation by glycolysis is converted to acetyl coenzyme A which is metabolized by citric acid cycle. तो यही चीज करा है कि भैया जब एक मालिक्यूल एसिटिल कोएंजाइम ए का आपका क्रेब्स साइकिल में जाता है तो कितना कितना बनता है वहां पे N A D H, F A D S. तो वहां पे देखो क्या बनता है, थ्री एन ए डी एच बनता है, एक एफ ए डी एच टू बनता है और एक जी टी पी बनता है। CSIR का क्वेश्चन है और अभी मैं बताऊं तो M P P S C assistant professor का exam हुआ था, वहां पे क्वेश्चन आया हुआ था। अगला क्वेश्चन है देखो, ह्यूमन फिजियोलॉजी हार्मोन से क्वेश्चन है, लेकिन बहुत ही बेसिक है। आप अगर बायो पढ़े हुए हो बीएससी में, इंटर में, तो वहाँ पे आप सुनते हो। जैसे देखो यहाँ पे आ, क्या है, फ्लाइट आर फ्राइट रिस्पॉन्स, मतलब तो ये क्या होता है, थ्री एफ हार्मोन बोलते हैं हम एड्रेनालिन को। मतलब कोई भी चीज़ जैसे कुत्ते कहीं पे आपको दौड़ा ले तो आप डर के भागने लगोगे, तो आपका जो किडनी के ऊपर एक ग्लैंड होता है एड्रिनल ग्लैंड, वहाँ से हार्मोन सिक्रेट होते हैं। तो बी का मैच हो जाएगा चौथा, तो बी का चौथा मैच होगा तो आप देखो ये कट हो गया, ये कट हो गया। और यहाँ पे देखो, यहाँ पे है स्लीप वेक साइकिल, जो, जो मेलाटोनिन होता है, मेलाटोनिन हार्मोन, ये स्लीप एंड वेक साइकिल को कंट्रोल करता है, पिट्यूटरी से एमएसएच, जो होता है वो कंट्रोल करता है। तो सी का दूसरा मैच हो जाएगा और सी का जब दूसरा मैच होगा तो आप देखोगे हमारा बी आंसर आ जाएगा। तो कार्टिसोल क्या कराएगा, स्ट्रेस रिस्पॉन्स को कंट्रोल करेगा। और डोपामाइन क्या करेगा, तो डोपामीन क्या करता है आपका, ये करता है मूवमेंट एंड कोऑर्डिनेशन में, आपको रिवार्ड देता है कहीं भी आने जाने के लिए दिमाग को। अब देखो ये आपका एक दिया गया है यहाँ पे ऐसे करके ग्राफ दिया गया है एवोल्यूशनरी, तो इससे मैच करना आपसे पूछ रहा है कि ये ए क्या चीज़ है, ये हमारा बी क्या चीज़ है, सी क्या चीज़ है, डी क्या चीज़ है। तो देख लेते हैं। तो देखो ये देखो हार्नवर्ट है ना, तो हार्नवर्ट में इसमें से क्या हो सकता है, तो हार्नवर्ट का मतलब होता है एंथोसिरास, और एंथोसिरास में आपको एक चीज़ पता हो कि यहाँ पे जो इसका स्पोरोफाइट होता है वो अपने पूरे जीवन भर ग्रो करता रहता है ड्यू टू इंटरकैलरी ग्रोथ। तो डी का क्या मैच हो जाएगा, डी का पहला मैच हो जाएगा। आप खोज लो डी का पहला कहाँ पे है, यहाँ पे, तो डी का पहला यहाँ पे है। फिर देखो आप आर्किगोनियम, आर्किगोनियम जैसे तीसरा ये आर्किगोनियम है, तो देखो आर्किगोनियम देखो यहाँ लीवर वार्ट में भी रहेगा, मॉसेस में भी रहेगा और पॉलीस्पोरेंजियोफाइट में भी रहेगा। तो आपका देखो ए वाला जो हो जाएगा आर्चिगोनियम हो जाएगा, ए का थ्री। फिर बी का देखो दूसरा मैच हो जाएगा, तो बी का ये लीवर वार्ट में आयल बॉडी होते हैं जैसे फ्रूलेनिया ऐसा बागें। फिर आप सी का देखोगे, सी का चौथा मैच हो जाएगा लेप्टॉइड, तो सी देखो कहाँ पे, यहाँ पे। तो मॉसेस के अंदर जो कंडक्टिंग टिश्यू होते हैं वो लेप्टॉइड, तो वो मॉसेस में ही मिलते हैं और कहीं नहीं मिलते हैं ना। तो ऐसे करके आप क्वेश्चन सॉल्व करोगे।
अगला देखो है फ्लोएम ट्रांसलोकेशन से क्वेश्चन। तो भैया आपको सिंपल पता है कि ट्रांसलोकेशन में नॉन रिड्यूसिंग शुगर होते हैं और करेक्ट पूछ रहा है आपसे यहाँ। तो देखो only reducing sugar are translocated, भैया रिड्यूसिंग नहीं होता तो ए गलत हो गया, तो ए गलत है तो देखो ये नहीं होगा, ये नहीं होगा। Non reducing sugar are generally translocated, बिल्कुल सही बात है, बी सही है तो दोनों सही हो सकता है। देखो sucrose and raffinose are generally translocated, ठीक है, हाँ सही है, सुक्रोज और रेफिनोज के फॉर्म में होता है, तो बी सी सही है एंड ये डी भी गलत हो जाएगा। ओनली डी ग्लूकोज और डी फ्रैक्टोज नहीं भाई, देखो रेफिनोज भी है ना, ठीक है, और स्टैकियोज ये सब भी होते हैं, तो ये गलत, यानी कि आंसर आपका बी आ जाएगा। चलो हमारा लास्ट क्वेश्चन आज का, तो ये भी आपके देखो नॉलेज बेस्ड क्वेश्चन है। तो आपको जैसे यहाँ पे देखो क्या दे रहा है, synthetic theory, modern synthetic theory क्या है। तो ये मॉडर्न सिंथेटिक थ्योरी जो है ये synthesis between Mendelian genetics, population genetics और सिलेक्शन थ्योरी को मिला के बनाया गया था। तो एवोल्यूशन, जो आपका एवोल्यूशन में जो मॉडर्न सिंथेटिक थ्योरी था, तो पहला का तीसरा मैच हो जाएगा, और पहला का देखो तीसरा जैसे ही मैच करोगे ए आंसर आ जाएगा। बी का देखो चौथा है phyletic gradualism by Charles Darwin, तो बी का है new species arise by the gradual transformation of ancestral species, तो बिल्कुल सही बात है, डार्विन ने ऐसे ही बताया था कि भैया डिसेंट विथ मॉडिफिकेशन होते हैं, उनका होता है नेचुरल सिलेक्शन, ठीक है। सी का देखो क्या हो जाएगा, punctuated equilibrium by Stephen Jay Gould and Niels Alger ने बताया था पंचुएटेड इक्विलिब्रियम के बारे में था, तो आपका पता ही है evolutionary change appear intensities between the gradual sedimentary layer, मतलब एक के बाद एक होता है, पंचुएटेड होता है, रुक रुक के थोड़ा। फिर डी का देखोगे तो क्या है, राइट फिशर मॉडल ये बताया था कि ऐसे एकाएक प्रोसेस होता है, स्टैटिस्टिक मतलब रुका रहेगा फिर अपने आप एकाएक हो जाएगा तुरंत। Where lineage show random genealogical relationship when track back in the time, तो डी का पहला मैच हो जाएगा। देखो अब यही चीज है, आप एक जूलियन हक्सले वाला जो सिंथेटिक थ्योरी अगर ए का तीसरा मैच हुआ तो आंसर आ जाएगा। आपको देखो किसी भी क्वेश्चन में पूरा पूरा नहीं पता रहेगा, आपको आंसर निकालने आना चाहिए, ठीक है। और मुझे लगता है कि जैसे part B part C C S I R है ना, तो आप ना सारे क्वेश्चन को देखिए, ये नहीं कि यार हम बायोकेमिस्ट्री पढ़ के गए हैं तो हमसे बायोकेमिस्ट्री क्वेश्चन, अरे छोड़ो उसे, नहीं आ रहा है नहीं आ रहा है, और सारे क्वेश्चन देखो बन जाएगा, ठीक है। इस तरीके से देखो हमने ये सॉल्व किया है। वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कीजिएगा। ये रहा हमारा CSIR के लिए कुछ क्वेश्चन, हम अगला पार्ट कर लेके आएंगे। Okay, thank you for watching.